नहीं होगी।
नहीं, मेरे को तो नहीं लगता कहीं फांसी होगी उसको।
तो वो कानून के पंजे से निकल जाएगी बाहर।
क्योंकि कहीं अब ये बता दो साइको बता दी, अब कहीं माँ बनने वाली है, कभी कुछ बता रहे, कभी कुछ बता रहे, तो ये कहीं ना कहीं इसको ये चीज़ें जो है इसको बचाव करेंगी और इसको सज़ा ज़रूर मिलेगी।
हम्म।
तो वो हो गया अभी दस साल की सज़ा होगी या पंद्रह साल की सज़ा होगी या बीस साल की सज़ा होगी, लेकिन इसको फांसी नहीं होगी क्योंकि
हम्म। नमस्कार, मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इस समय ग्राउंड मीडिया देख रहे हैं। और आप सभी को पता कि जस हत्याकांड को लेकर के अभी तक क्लियर नहीं हुआ है क्योंकि एफएसएल की रिपोर्ट आनी बाकी है और एसपी साहब ने भी लगभग 90 परसेंट जो केस है इसको सोल्व कर दिया। प्रशासन की तरफ से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के एसपी साहब गंगा राम पुनिया ने जो की है उसकी वीडियो भी आपने देख ली थी। लेकिन फ़िलहाल का मुद्दा है कि जो अंजलि को बार बार साइको बताया जा रहा है, जो उसकी पीछे की जो हिस्ट्री रही है, यानी कि मानसिक तौर पर बीमार बताई जाती है, साइको उसको बताया जाता है। तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि बहुत सारे जो केस हैं, सभी तारी है बहन जी है पानीपत से, आप सभी जानते ही हैं। पहले की भी दो तीन जो वीडियो वायरल हुए ग्राउंड मीडिया पे इसी हत्याकांड को लेकर के इन्होंने बोला था। तो साइको जो लड़के लड़कियां जो होती है वो किस प्रकार की एक्टिविटी करते हैं, किस प्रकार के उनके हाव भाव होते हैं, यानी कि जिस प्रकार से बताया जा रहा है कि अंजलि ने साइको वो थी इसलिए छोटे से मासूम बच्चे को मार दिया। बहन जी सबसे पहले तो राम राम।
राम राम भाई।
अच्छा, आपके पास बहुत सारे केस आते होंगे इस लड़के लड़कियों के जो साइको होते हैं। अंजलि भी साइको बताई जा रही है कि वो भी साइको थी और उसने मासूम बेटे को इस वजह से मार दिया कि वो मानसिक तौर पर बीमार थी। क्या कहना चाहेंगे, जो साइको होते हैं किस तरह की उनकी एक्टिविटी होती है, क्या वो ऐसे ही मार देते हैं?
नहीं, मारने वाले केस तो मेरे पास नहीं आए हैं साइको के, लेकिन वैसे आए हैं जैसे कोई लड़की लड़के के साथ भाग जाती है, फिर वो मान ले उसका परिवार उसको समझाने की कोशिश करता है तो वो लड़की कहीं अपनी नस काट लेती है, कोई नहर में कूद जाती है, कोई जिस तरह से इसने अंजलि के पति ने बताया कि उसका शादी से पहले ही उसने उसका नाम खदवा रखा था, तो वो साइको ही थी।
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि कई बार लड़के भी ऐसे होते हैं, साइको होते हैं जो लड़कियों के पीछा करते हैं, लड़कियां उनसे बात नहीं करती, वो इतने हो जाते हैं कि किसी लड़की के ऊपर तेजाब फेंक देते हैं, किसी लड़की को वैसे ही कुछ मतलब उसको हानि पहुँचाने की कोशिश करते हैं, गोली मार देते हैं।
गोली तक मार देते हैं।
आपने पीछे भी देखा था कि भाई एक लड़की की शादी हुई थी और उसको आ, मतलब रोहतक का मामला था कि उसको लड़की को वहाँ पे दुल्हन को ही गोली मार दी थी।
हम्म। रोहतक का मामला था।
मतलब इस तरीके के केस जो हैं वो साइको ही होते, चाहे वो लड़की है चाहे कोई लड़का है, तो इनका इलाज बहुत ज़रूरी है। सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे मान लीजिए इसमें कह दिया कि भाई ये साइको थी, इसने बच्चे को मार दिया, लेकिन अगर वो साइको थी, अगर उसके पति को पता था, तो ये मैं कहीं ना कहीं परिवार की गलती मानती हूँ, उसकी सास की भी उसके पति की भी, कि अगर वो उनकी पत्नी साइको थी, वो उनका इलाज चला हुआ था, तो उसने उन्होंने अपने जैसे जस का परिवार है उनको बता देना चाहिए था कि भी मेरी पत्नी का ये बीमारी है और ये ऐसी ऐसी एक्टिविटी करती है, कभी उसको मारने की कोशिश करती है, कभी वो कह रहा था कि गाड़ी चलाते वक्त भी स्टेयरिंग घुमा दिया। तो एक छोटा बच्चा जो दिन रात उसके पास खेलता है तो उसने उनको परिवार को सतर्क कर देना चाहिए था कि भाई जो मेरी पत्नी है वो इस तरीके से उसकी वो साइको है और वो कहीं इस बच्चे को हानि ना पहुंचा दे और उसने उस बच्चे को उसके पास नहीं छोड़ना चाहिए था उन्होंने पहले उनको सावधान कर देना चाहिए था शायद आज वो बच्चा जीवित होता। क्योंकि ये इस टाइप के जो केस होते हैं ये वो कहते हैं ना जुनून किसी के अंदर किसी चीज़ का जुनून चढ़ जाना अगर मैंने उसको हासिल करने की कोशिश करना तो वो भी एक इसकी उसमें ही आता है श्रेणी में ही आता है। जिस तरह से मतलब ये जो कोई केस करते हैं जो मान ले किसी का ये बीमारी होती है छोटी बच्चियों के साथ जैसे रेप कर दिया रेप करके उसको मार दिया वो भी तो क्योंकि उसके अंदर उस चीज़ का जुनून होता है। तो ये हर चीज़ अलग अलग एक्टिविटी होती है साइको की कि हाँ मतलब कोई कुछ करता है कोई गलत एक्टिविटी उनकी जो मानसिकता होती है वो दूसरे टाइप की होती है।
साइको के लक्षण होते हैं वो।
दूसरी बात अगर वो साइको होती है इसका मतलब ये नहीं कि उसका गुनाह मतलब ख़त्म हो गया। अगर वो साइको थी तो उसने अपने परिवार को क्यों नहीं मारा अपने भाइयों को क्यों नहीं मारा अपनी बहन को क्यों नहीं मारा अपने माता पिता को क्यों नहीं मारा अपनी सास को क्यों नहीं मारा अपने पति को क्यों नहीं मारा वो छोटे बच्चे को ही क्यों मारा?
बिल्कुल बहन जी एक बात बिल्कुल एक बात बताना चाहूँगा माफ़ कर रहे हो कि जो साइको का गुनाह वो माफ़ नहीं होगा लेकिन कानून जो प्रक्रिया है अब हम कोई पागल है कोई पागल यदि किसी को लठ मार देता है सरमीट मार देता है तो हम उसको माफ़ कर देते हैं कहते भाई पागल है कोई बात नहीं। लेकिन कानून भी यही कहता है यदि कोई पागल या फिर साइको या मानसिक तौर पर बीमार है तो कानून उसको वो सजा की श्रेणी में नहीं रखता जो साधारण व्यक्ति के लिए सजा होती है। कानून भी उसको छूट देता है।
नहीं नहीं ऐसे तो कोई भी मतलब अगर जैसे मान लो छोटे बच्चे का क्या आप एक छोटे बच्चे का गुनाह माफ़ कर दोगे? क्या वो उस माँ के दिल पे क्या बीत होगी पिता के दिल पे क्या बीत होगी उस परिवार के दिल पे क्या बीत रही होगी? ये तो हमें भी पता है कि हमारा कानून इतना नहीं है। आप भी देख लेना मैं आपके चैनल के माध्यम से हम सभी मांग करते देश विदेश में भी अब सभी बैठ के हर आदमी के मुँह से एक ही बात निकलती है कि इस महिला को फांसी टूटनी चाहिए इस महिला को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन आप भी यहाँ मैं भी यहाँ हूँ आप देख लेना उसको फांसी तो नहीं होएगी क्योंकि हमारा जो कानून है वो इस चीज़ में बहुत आप मैं मानती हूँ एक बच्ची के साथ एक चार साल की बच्ची के साथ रेप नहीं मेरे को तो नहीं लगता कहीं फांसी होगी उसको।
अंजलि को मतलब फांसी नहीं होगी तो वो कानून के पंजे से निकल जाएगी बाहर।
क्योंकि अब ये बता दो साई को बता दी अब कहीं माँ बनने वाली है कभी कुछ बता रहे कभी कुछ बता रहे तो ये कहीं ना कहीं इसको ये चीज़ें जो है इसको बचाव करेंगी और इसको सज़ा ज़रूर मिलेगी तो वो हो गया अभी दस साल की सज़ा होगी या पंद्रह साल की सज़ा होगी या बीस साल की सज़ा होगी लेकिन इसको फांसी नहीं होगी। क्योंकि बहुत मुश्किल से आप ये देखो छोटी बच्ची चार साल की बच्ची के साथ एक उरलाना में एक केस हुआ था उसकी उसका रेप करके उसको मार दिया था और बहुत गंदे तरीके से उसको मारा था। हाँ उसको उन दो बंदों को ज़रूर फांसी की सज़ा हुई है पानीपत के अंतर्गत ही वो आता था। अभी पीछे एक महीना पहले ही वो केस वो आया कि उनको फांसी की सज़ा हुई है और दो का और आया है कि उनको बीस साल की सज़ा हुई है। तो जो इतनी दरिंदगी करके उसको मार देते हैं उसको ही फांसी बड़ी मुश्किल से होती है और ये तो खाली मृत्युदंड उसने दिया है। तो इसमें मुझे नहीं लगता कि कहीं ना कहीं फांसी होगी। लेकिन फिर भी मैं आपके चैनल के माध्यम से पुलिस से कहती हूँ कि ऐसा कठोर मतलब कुछ नहीं मतलब उसके अंदर जब ये टू कोर्ट करते हैं केस को तो उसमें कुछ ऐसा लिखा जाए तथ्य ऐसा रखा जाए कि जिसमें ये इसके उसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिले। ये पुलिस के हाथ में होता है कि वो किस तरह की रिपोर्ट बना के कोर्ट में दाखिल करते हैं।
बिल्कुल। तो भाई देखो, आप सबसे बड़ी बात है कि यानी कि साइको का पता चल गया आपने कि साइको लड़की लड़की नहीं कि लड़के भी होते हैं। ये एक तरह का यानी उनके अंदर एक गुस्सा होता है कि उनकी मानसिकता होती है, कहीं ना कहीं पागलपन की तरफ उनको लेकर के जाते हैं कि उनका मतलब यानी कि डिमोटिवेट की तरह हो जाते हैं वो, और उनका जो कार्य होता है एक जुनून के तौर पर एक जुनून हो जाता है उनको कि लड़की के ऊपर तेजाब फेंकना, लड़की को प्रपोज करते हैं, लड़की उनके प्रपोज को एक्सेप्ट नहीं करती है तो उसके ऊपर तेजाब फेंक देते हैं, उनको गोली से मार देते हैं। या फिर लड़कियां भी जो लड़कियों को प्यार करती हैं फिर वो कहती हैं कि मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ, हाथ की नसें तक काट लेती हैं। क्या रह गया बहन जी? जी।
इसमें बहुत चीज़ें बहुत बार देखा हमने, लड़की और नस काट लेती, लड़के भी नस काट लेते हैं और वो प्यार में मतलब ऐसे उनके अंदर जुनून सवार होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और बहुत से शादी के बाद भी केस हैं, एक दो केस मेरे पास ऐसे भी आए हैं जो उनके पति हैं वो जैसे अपनी पत्नियों को तंग करते हैं, परेशान करते हैं, उनके ऊपर शक करते हैं, वो छोटी छोटी बातों पर उनके साथ मारपीट करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
एक ऐसे ऐसे भी आए हैं कि महिलाओं को और तो और क्या घर के अंदर कैद करके भी रखते हैं कि वो कहीं किसी से बाहर ना बोल पड़े, कोई अगर मान लिया दूध देने वाला आता उसके ऊपर शक करते हैं और कोई कोई आता उसके ऊपर शक करते हैं। तो बहुत से होते हैं, जैसे कई महिलाएं होती हैं अपने पति के ऊपर इतना शक करती हैं कि वो पागल ही हो जाती हैं, मेरा पति दूसरी औरत के पास जाता उससे बात करता ये करता। तो ये अलग अलग एक्टिविटी होती हैं इस तरीके के जो रोगी होते हैं, तो वो जिस चीज़ के पीछे लग जाते हैं ना तो वो उसका उसको कितनी आप समझाने की कोशिश कर लो, क्योंकि बहुत केस ऐसे हैं।
हम्म।
अगर मैं उन महिलाओं को समझाती हुई अपने पति के ऊपर आप क्यों इतना वो करती हो, आप इसको खुला छोड़ दो, आप इसे इस तरीके के अगर आप इसके ऊपर ज़्यादा शक करोगी तो ये शक ज़्यादा बढ़ेगा, कम नहीं होगा। ऐसे ही महिलाओं को भी पुरुषों को भी कहते हैं कि आप अपनी पत्नी के ऊपर अगर किसी चीज़ को भी लेकर ज़्यादा शक करोगे तो ये शक बढ़ेगा, घटेगा नहीं। लेकिन मैं ये सोचती थी कि भी ये नशा करते हैं, नशे की प्रवृत्ति के लोग होते हैं, उसी की इस तरीके की होती है एक्टिविटी। लेकिन ये कई बार तो ऐसा देखना, पढ़े लिखे लिखे भी ऐसे होते हैं। एक बार एक केस था मेरे पास, वो लड़की एमबीबीएस थी और सरकारी जॉब लगी हुई थी, गवर्नमेंट जॉब, डॉक्टर थी वो, और उसकी नई शादी हुई थी और उसका जो पति था वो भी एमबीबीएस कर रखी थी उसने भी, लेकिन उसको जॉब नहीं लगी थी। और वो अपनी पत्नी के ऊपर छोटी छोटी बात पे छोटी छोटी बात पे भी मतलब वो साइको था। और जब उसका तलाक भी हुआ था, तलाक होने के बाद लड़की की दोबारा शादी हुई, जब वो मैंने पहली बार जब मैं उसके पति से मिली थी तो जब उसके बाव बाव एक्टिविटी जब मैंने देखी थी तो मैंने खुद उस परिवार को ये बोला था कि भाई ये लड़का साइको है, कहीं ना कहीं लड़की को भी हानि पहुंचा सकता था, अपने आप को भी पहुंचा देता, को अपने आप मार लेता था, अपने सिर में कुछ भी कर लेता था, तो हमने उसका तलाक करवाया था। तो कहीं ना कहीं मतलब इस टाइप के केस होते हैं कि वो मारने पे मारने पे उतारू हो जाते हैं, उनको नहीं पता वो क्या कर रहे हैं, ए, मतलब उनके हाथ में कुछ आता तो अपने भी मार लेते हैं और दूसरों को भी मार देते हैं। तो हम ये कहते हैं कि इनका इलाज बहुत ज़रूरी है। और अगर इस तरीके का कोई भी अपने, मैं आपके चैनल के माध्यम से निवेदन करना चाहती हूँ कि किसी के भी घर में या किसी के रिश्तेदारी में, किसी के परिवार में ऐसी ऐसा कोई व्यक्ति है, चाहे कोई महिला चाहे कोई पुरुष है, उससे बच्चों को बचाना चाहिए, ज़रूरी है। क्योंकि अब ये जैसे ये कांड हुआ है तो इसको लेके और भी ये चीज़ें बढ़ सकती हैं, घटेंगी नहीं, क्योंकि लोगों के अंदर है ना वो चीज़ें वो मन में आएगी, क्योंकि बहुत सारी वीडियो वायरल हो रही हैं जस को लेकर ही। तो जो इस टाइप के जो आदमी होंगे तो वो इस तरफ अब ज़्यादा ध्यान देंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अपने बच्चों को बचा के रखो। और ऐसा किसी के भी घर में अगर कोई व्यक्ति ऐसे दवाई खा रहा है, साइको का अगर मान ले किसी का इलाज चल रहा है, तो वो दूसरे व्यक्ति को, बच्चों को दूर रखो और उस दूसरे व्यक्ति को ज़रूर ये चीज़ बताए कि भी हमारे घर में फलाने आदमी का ये इलाज ये चला हुआ और ये इसका ये बीमारी है। क्योंकि अगर वो बता पहले उन्होंने बता रखा होता तो शायद आज जस बेटा जीवित होता, उसके साथ ये घटना नहीं होती, क्योंकि उसकी मम्मी उसके पास नहीं जाने देती।
बिल्कुल।
तो वो सबसे बड़ा मैं ये कहती हूँ कि उस परिवार की ये गलती है कि उस परिवार ने उनको बता देना चाहिए था।
बिल्कुल। चलो भाई, वीडियो आपने देख लिया। फिलहाल यानी कि जो गर्भवती महिला है अंजलि, जो हत्यारी है जस बेटे की, चार साल का जो बस जस बेटा है, जस हत्याकांड पूरा चर्चित है पूरे देश में। एक ही गुहार लगाई जा रही थी कि बेटे को न्याय मिलना चाहिए। तो फिलहाल जो यानी कि गर्भवती महिला को लेकर के जो साइको होती हैं, महिला हो या फिर वो कोई पुरुष हो, लड़का हो या लड़की हो, यानी कि किस प्रकार की उनकी एक्टिविटी होती है, मेन फोकस था साइको को लेकर के कि साइको की एक्टिविटी क्या होती है। तो कमेंट बॉक्स में आपने अपनी राय रखनी है, क्या कुछ आप कहना चाहेंगे, आपके इर्द गिर्द या आपके कोई नज़दीक कोई साइको प्रवृत्ति का कोई व्यक्ति है या कोई लड़की या महिला, आप भी ज़रूर कमेंट बॉक्स में आप लिखें और हमेशा समझाएं और उनसे बच करके आप रहे। अपने बच्चों को भी ऐसे व्यक्तियों से बचा करके रखें, ऐसे लड़के लड़कियों से दूरी रखें ताकि आपका बच्चा सेफ रहे। आप अपने बच्चे का भविष्य अच्छा बना सकते हैं, आप अपने बेटे को सुरक्षित रख सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय रखें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करें। ग्राउंड मीडिया के लिए अपने कैमरामैन सहयोगी इंचार्ज के साथ मैं जय भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।